तो MCU जाना जाता है अपने सिनेमैटिक यूनिवर्स, टोनी स्टार्क जैसे फेमस कैरेक्टर्स एंड अच्छी स्टोरी वाली मूवीज की वजह से। और ये सभी Marvel की पॉपुलैरिटी के इतने बड़े फैक्टर्स हैं कि इनकी वजह से MCU की हर एक मूवी ना सिर्फ सभी को बहुत पसंद आती है, बल्कि इनकी मूवीज कमाई भी बहुत अच्छा करती है। लेकिन MCU के इन्हीं सारे प्रोजेक्ट्स में कुछ ऐसे भी प्रोजेक्ट शामिल हैं जिन्होंने Marvel की नाक कटवाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, क्योंकि ये सभी वो मूवीज एंड सीरीज हैं जो कि ना तो कभी अच्छी कमाई कर पाई और ना ही कभी लोगों को पसंद आई। तो इसीलिए आइए आज की इस वीडियो के अंदर हम भी MCU के ऐसे top ten movies and series की बात करते हैं जो कि Marvel के लिए एक फेलियर साबित हुई है। तो ये वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली है, इसीलिए आप सभी इसे पूरा एंड तक जरूर देखें। एंड अगर आप में से कोई हमारे चैनल को पहली बार देख रहा हो तो आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड सब्सक्राइब बटन के बगल के बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लें, ताकि इस चैनल पे आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें। इसके साथ ही मैं आप सबको बता दूं कि हमने फाइटर मूवी वाली वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर दी है एंड उस वीडियो के अंदर हमने फाइटर मूवी की पूरी स्टोरी को एक्सप्लेन कर रखा है। तो अगर आप में से किसी ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप जल्दी से जाकर उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो सच में बहुत कमाल है एंड वो सभी लोगों को पसंद भी बहुत आ रही है, तो आप भी जल्दी जाइए और वीडियो को चेकआउट करिए। तो आइए अब हम बिना किसी देरी के आज की इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड Marvel के टॉप टेन फेलियर प्रोजेक्ट्स को जानते हैं।
Zombie Apocalypse.
Number ten, Secret Invasion. तो सीक्रेट इन्वेजन MCU की काफी नई सीरीज है जो कि रिलीज हुई थी साल 2023 के अंदर एंड इसका अब तक सिर्फ एक ही सीजन आया है। MCU की Secret Invasion TV series Marvel comics के सीक्रेट इन्वेजन इवेंट के ऊपर बेस्ड है एंड वैसे तो इवेंट कॉमिक्स के अंदर बहुत पॉपुलर है एंड उसकी स्टोरी भी बहुत अच्छी है, लेकिन अगर बात करें इसके लाइव एक्शन सीरीज की तो उसमें ना तो उसकी स्टोरी अच्छी है एंड ना ही ये सीरीज किसी को पसंद आई है। और पसंद आना तो दूर की बात है, इस सीरीज को लेकर लोगों ने Marvel को भर भर के गालियां भी दी है। इसके साथ ही अगर इस सीरीज की रेटिंग्स की बात करें तो IMDb के ऊपर इस सीरीज को दस में से फाइव पॉइंट नाइन की रेटिंग्स मिली है, जो कि काफी कम होती है। हालांकि अगर आप सभी सीक्रेट इन्वेजन की कॉमिक वाली स्टोरी को जानना चाहते हैं तो हमने उसकी पूरी कॉमिक को एक्सप्लेन कर रखा है, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। नंबर नाइन, ब्लैक विडो। तो Black Widow officially MCU phase four की पहली मूवी है जो कि रिलीज हुई थी वांडा विजन सीरीज के बाद जुलाई 2021 में एंड इसीलिए ये कोविड पेंडेमिक के बाद MCU की पहली मूवी थी। इसके साथ ही MCU को इस मूवी से बहुत सी उम्मीदें थी, बट ये मूवी MCU के लिए एक डिजास्टर साबित हुई, क्योंकि ना तो ये मूवी अर्निंग्स के मामले में परफॉर्म कर पाई और ना ही किसी ने इस मूवी को अच्छे से पसंद किया। इस मूवी का टोटल बजट था two hundred eighty eight million dollars और इस बजट के साथ इस मूवी ने three hundred seventy nine million dollars कमाए थे, जिस वजह से इस मूवी ने प्रॉफिट तो किया था, बट जिस तरह से Marvel ने सोचा था उस तरह से ये मूवी कोई हिट साबित नहीं हो पाई। और अब क्योंकि ये अपने बजट का डबल भी नहीं कमा पाई, इसीलिए ये MCU की लिस्ट में एक फ्लॉप मूवी है। नंबर एट, इटर्नल्स। तो इसके बारे में तो आप मुझसे बेहतर जानते होंगे, क्योंकि इस मूवी को जितने जूते पड़े हैं उस बारे में तो दुनिया जानती है। ये मूवी MCU फेज फोर की ऐसी मूवी थी जिसने Marvel कॉमिक्स के एक बहुत ही पावरफुल रेस जिन्हें इटर्नल्स कहा जाता है उन्हें पहली बार लाइव एक्शन में लाई थी। एंड आप सबको पता ही होगा कि थैनोस भी एक इटर्नल था एंड इसीलिए इन्हीं सब रीजंस की वजह से लोगों के बीच इटर्नल्स मूवी की बहुत हाइप थी। लेकिन मूवी के रिलीज होने के बाद जिस तरह से इटर्नल्स को मूवी में दिखाया गया और स्पेशली जिस तरह से मूवी की स्टोरी बनाई गई वो ज्यादातर लोगों को बहुत अजीब लगी। और उससे भी ज्यादा अजीब बात तो ये थी कि इस मूवी के अंदर इटर्नल्स को दिखाते ही उनमें से ज्यादातर को मार भी दिया गया और इन्हीं सब की वजह से ये मूवी भी एक फ्लॉप साबित हुई।
Number seven Miss Marvel. तो मिस Marvel एक टीवी सीरीज है जिसे Marvel ने रिलीज किया था जून 2022 के अंदर। मिस Marvel बेसिकली एक यंग सुपर हीरो है एंड इसीलिए इसकी सीरीज के अंदर इसकी ओरिजिन स्टोरी दिखाई गई थी और इसके साथ ही ये MCU की पहली ऐसी सुपर हीरो थी जो कि एक एशियन सुपर हीरो थी। लेकिन Marvel ने इसकी सीरीज से जितने एक्सपेक्टेशन रखे थे उतने एक्सपेक्टेशन फुलफिल नहीं हुए और वो इसीलिए क्योंकि ये सीरीज लोगों के ऊपर वो इम्पैक्ट डाल ही नहीं पाई जैसा इम्पैक्ट Marvel ने सोचा था। और उससे ही बड़ी बात तो ये है कि इस कैरेक्टर को देखकर फैंस को ऐसा लगा कि ये एक जबरदस्ती का कैरेक्टर है जिसे जानबूझकर बस MCU में घुसाया जा रहा है और इसीलिए यही सारे रीजंस बने इस सीरीज के फ्लॉप होने के। नंबर सिक्स she Hulk. तो शी हल्क भी Marvel की एक टीवी सीरीज है जो कि रिलीज हुई थी अगस्त 2022 के अंदर एंड इस सीरीज के अंदर टोटल नाइन एपिसोड्स थे। हालांकि इस सीरीज के पिटने के कई सारे रीजंस हैं, जैसे कि सीरीज का खराब वीएफएक्स, कई सारे फालतू के कैरेक्टर्स एंड सीरीज की बेकार स्टोरी लाइन, क्योंकि सही मायनों में इस सीरीज के अंदर कोई ढंग की स्टोरी थी ही नहीं। ढंग की स्टोरी क्या, इसमें कोई स्टोरी नहीं थी। हालांकि इन सब के बावजूद भी लोगों को इस बात की उम्मीद थी कि उन सभी को इस सीरीज के अंदर हल्का एक्शन दिखेगा, बट जब लोगों को ऐसा भी कुछ नहीं दिखा तब उसके बाद से किसी ने भी इस सीरीज को बिल्कुल भी पसंद नहीं किया, जिस वजह से ये सीरीज MCU की एक फेलियर सीरीज साबित हुई। Number five Ant-Man and the Wasp Quantumania. तो Ant-Man and the Wasp Quantumania Ant-Man franchise की तीसरी मूवी है जो कि रिलीज हुई एंटमैन और एंटमैन एंड द वास्प के बाद। Ant-Man and the Wasp Quantumania release हुई थी फरवरी 2023 के अंदर और ये MCU के फेज फाइव की पहली मूवी थी। और अब क्योंकि MCU का फेज फोर एक बहुत ही बड़ा फेलियर साबित हुआ था, इसीलिए Marvel को ये उम्मीदें थी कि उनके MCU फेज फाइव की ये पहली मूवी लोगों को काफी पसंद आएगी। एंड इससे भी बड़ी बात तो ये थी कि इस मूवी के अंदर MCU के मल्टीवर्स सागा का मेन विलन दिखने वाला था जो कि था कैंग द कॉन्करर, और इसी वजह से लोगों के अंदर थोड़ी सी हाइप भी क्रिएट हुई थी। लेकिन जब ये मूवी रिलीज हुई और लोगों ने इस मूवी को देखा तब उसके बाद से लोगों का Marvel के ऊपर से भरोसा उठने लगा, क्योंकि फैंस को ना तो इस मूवी की स्टोरी पसंद आई एंड ना ही मूवी के विलन्स, क्योंकि मूवी के अंदर मोडोक एक मजाक से कम नहीं था। और रही बात कैंग द कॉन्करर की, तो वो लोगों के ऊपर वैसा छाप नहीं छोड़ पाया जैसा छाप थैनोस ने छोड़ा था। नंबर फोर एको। तो एको टीवी सीरीज अभी हाल ही में रिलीज हुई थी और ये इस साल की यानी कि साल 2024 की MCU की पहली टीवी सीरीज थी। इसके साथ ही ये टीवी सीरीज एक आर रेटेड टीवी सीरीज थी और इसके साथ ही इस सीरीज के अंदर डेयरडेविल भी दिखने वाला था। सो इसीलिए लोगों को ये उम्मीदें थी कि इस सीरीज के अंदर उन्हें कुछ वैसा मजा मिल सकता है जैसा मजा उन्हें डेयरडेविल सीरीज में मिला था। लेकिन एक्चुअली में जब ये सीरीज रिलीज हुई तब सब लोग इसके पांच एपिसोड्स के अंदर लोगों को सिर्फ हाथ हिलाते ही देखते रह गए और मुझे तो ये सीरीज इतनी बोरिंग लगी कि मैंने अभी तक इस सीरीज को पूरा देखा भी नहीं है। एंड सही बताऊं तो इस सीरीज में कुछ देखने लायक है भी नहीं। Number three the Incredible Hulk. तो द इनक्रेडिबल हल्क MCU की दूसरी मूवी है जो कि रिलीज हुई थी MCU के आयरन मैन के बाद एंड वो भी उसी साल के अंदर यानी कि साल 2008 में। इनक्रेडिबल हल्क हल्क की ओरिजिन मूवी है जिसके अंदर हमें ये दिखाया गया है कि कैसे ब्रूस बैनर हल्क बनता है। अब हालांकि हल्क तो लोगों को बहुत पसंद है, लेकिन तब भी ये मूवी एक बहुत ही बड़ा फेलियर साबित हुई जो कि ना तो ज्यादा पैसे कमा पाई और ना ही ये लोगों को ज्यादा पसंद आई। लेकिन अगर मैं अपनी बताऊं तो मुझे तो ये मूवी बहुत अच्छी लगी थी, लेकिन तब भी सच्चाई तो यही है कि ये मूवी MCU के इतिहास में सबसे कम कमाई करने वाली मूवीज में से एक है।
Number two, Thor love and thunder. तो Thor love and thunder Thor franchise की चौथी मूवी है, जो कि रिलीज हुई है Thor, Thor the dark world और थॉर रैग्नारोक के बाद। ये मूवी रिलीज हुई थी जुलाई 2022 के अंदर एंड इस मूवी की सबसे बड़ी हाइप ये थी कि इस मूवी के अंदर गौर द गॉड बुचर दिखने वाला था और सभी लोग गौर के लिए इसीलिए एक्साइटेड थे क्योंकि गौर Marvel कॉमिक्स का वो विलन है जिसके पास नल के नेक्रोसोर्ड की पावर्स हैं एंड कॉमिक्स में तीन थॉर मिलकर भी इसे हरा नहीं पाते हैं। लेकिन जब इस तगड़े कैरेक्टर को लोगों ने मूवी के अंदर देखा, तब जो लोग इस मूवी की तारीफें कर रहे थे वही लोग इस मूवी की बुराई करने लगे। और ऐसा इसीलिए क्योंकि इस मूवी के अंदर ना तो गौर का लुक कॉमिक जैसा है, ना ही उसकी पावर्स को ढंग से दिखाया गया है, ना ही ये दिखाया गया कि उसने किस तरह से गॉड्स को मारा। और सबसे शॉकिंग बात तो ये थी कि इसी मूवी के एंड में गौर को मार भी दिया गया और फैंस को Marvel की ये सारी हरकतें बिल्कुल पसंद नहीं आई, जिस वजह से इस मूवी ने बॉक्स ऑफिस के ऊपर कमाई तो अच्छी कर ली, लेकिन ये मूवी अपने फैंस को खुश नहीं कर पाई। Number one, the Marvels. तो the Marvels movie Captain Marvel का सेकंड पार्ट है जो कि रिलीज हुई थी साल 2022 के अंदर, लेकिन ये मूवी MCU का अब तक का सबसे बड़ा डिजास्टर है। और ऐसा इसीलिए क्योंकि ये MCU की पहली ऐसी मूवी है जिसने Marvel के इतिहास में सबसे कम कमाई करी है, इवन हल्क की मूवी और इटर्नल्स की मूवी से भी कम। और इन सबसे भी बड़ी बात तो ये है कि ये द मार्वल्स मूवी MCU की एक ऐसी मूवी बन गई है जिसे देखने के बाद लोगों का ये कहना है कि इस मूवी को देखने की बजाय वो सभी खाली बैठना पसंद करेंगे। हालांकि इस मूवी को जो गालियां पड़ी है उसकी बात तो रहने ही देते हैं, लेकिन जो बात बताना जरूरी है वो ये है कि ये द मार्वल्स मूवी MCU की अब तक की सबसे बड़ी फेलियर मूवी है। तो दोस्तों यही थी वीडियो MCU के टॉप 10 सबसे बेकार प्रोजेक्ट्स के ऊपर। आप सभी को ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं और अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप सभी ने अभी तक फाइटर मूवी वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप जल्दी से जाकर उस वीडियो को भी चेकआउट करें। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है एंड आप सभी उसे हमारे चैनल में जाकर भी देख सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी के अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करना चाहते हैं तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें एंड आप सभी इसी तरह से हंसते और मुस्कुराते रहें। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे किसी और बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।